एक और बड़ी खबर आ रही है Kherson से ये बड़ी खबर, जैसा कि मनीष आप बता भी रहे थे, SU-24 फाइटर जेट से यहां पर हमला किया गया है, जिसका इंपैक्ट हमने देखा और आउटस्कर्ट में ये इलाका है, जिस तरीके से टारगेटेड हमला मनीष इसे बता रहे हैं, तो ये बहुत क्लियर है कि लोकेशंस और पोजीशंस यूक्रेनियन आर्मी की, उनके फोर्सेस की रशियन आर्मी के पास है और इसीलिए इस तरह से लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड सेट करके टारगेटेड हमला यहां पर किया गया है।
ये Kherson वो इलाका है जो
और ये एक्सक्लूसिव वीडियो एक बार बता दें पवन, जो एक्सक्लूसिव वीडियो आ रहे हैं, सू 24 से हमला जो किया गया, बता रहा जाए कि ये जो फाइटर एयरक्राफ्ट है Russia का जिसने ये हमला किया है, और आप देख सकते हैं कि जिसको टारगेट किया गया है वहां से धुआं उठता हुआ नजर आ रहा है। और ये एक्सक्लूसिव तस्वीर इस वक्त आप india tv पर देख रहे हैं। पल पल का अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं india tv पर। पहली तस्वीरें सीधा ग्राउंड जीरो से आपके सामने आ रही है, जहां पर आप देखिए कि किस तरह से जो लड़ाई अब जारी है, और लड़ाई हम कह सकते हैं धीरे धीरे अपने अंतिम चरण की ओर है, क्योंकि जो रशियन फोर्सेज हैं धीरे धीरे वो उन शहरों की ओर बढ़ रहे हैं जो मायने रखते, अगर उन पर दखल हो जाता है तो आप समझ सकते हैं कि Ukraine का सरेंडर करना बिल्कुल सामने हो जाएगा, बहुत चंद घंटे की बात रह जाएगी।
जी पवन,
ये ब्लैक सी पर Kherson इलाका है, एक अहम पोर्ट है, वहां पर यह हमला किया गया है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ कीव है, इसके अलावा ब्लैक सी से जो युद्धपोत से जो हमला किया जा रहा है, जितने भी पोर्ट हैं सदर्न साइड में जहां ब्लैक सी लगता है वहां से हमला किया जा रहा है। और Kherson में सू 24 का यह हमला बताता है कि हर वो बड़ा शहर निशाने पर है। और इन तस्वीरों को आप देख सकते हैं, इन तस्वीरों में आपको सू 24 उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है और स्थानीय नागरिकों के द्वारा ये वीडियो रिकॉर्ड किया गया है।
तो
तो
तो ये
तो आपको बता दें कि यहां पर आप देख सकते हैं कि सू 24 जो कि ट्विन इंजन विमान है और इसका उन्नत वर्जन भारत के पास है, यानी कि सू 24, सू 27 और भारत के पास सू 30 है। उसी तरह का यह विमान है, आपको बता दें डबल इंजन विमान है और इसका इस्तेमाल एयर अटैक के लिए किया जाता है और सुपीरियरिटी एयर अटैक के लिए किया जाता है, यानी कि अंदर काफी अंदर तक जाके अटैक करने में सक्षम है। और जब ये अंदर आया होगा इसने यहां पर अपना टारगेट सेट किया और उसके बाद उसने यहां पर बॉम्ब्स गिराए हैं।
जी इसी बीच एक और बड़ी खबर आ रही है, वो भी बता देते हैं। Ukraine ने रूस का हेलीकॉप्टर मार गिराया है। Ukraine में ये हेलीकॉप्टर गिरा है, हेलीकॉप्टर का मलबा Ukraine पर गिरा है और Ukraine के हमले में रूस का हेलीकॉप्टर मार गिराया गया है। तो लगातार मुंहतोड़ जवाब Ukraine भी Russia को दे रहा है और जिस तरीके से रशियन जेट्स, हेलीकॉप्टर्स, सुखोइज अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं तो उन पर पलटवार करता हुआ Ukraine भी नजर आ रहा है। ये रूस के हेलीकॉप्टर का मलबा जो Ukraine की सीमा के अंदर गिरा है, किस तरह से इसे मार गिराया गया उसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। जब मलबा यहां पर गिरा तो वहां पर पूरी टीम इंस्पेक्ट करने के लिए पहुंची और वही तस्वीरें आप देख रहे हैं। मनीष, ये तस्वीरें देखिए, जो हेलीकॉप्टर है Russia का उसे यूक्रेनियन सेना ने मार गिराया है, मतलब जवाब वो भी दे रहे हैं।
देखिए, फोर्स लैंडिंग है, इसलिए कहीं कैजुअलिटीज की कोई भी खबर नहीं आ रही है। औपचारिक तौर पर यूक्रेनियन के द्वारा, डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा भी नहीं कहा गया और रशियंस भी आ, ये बात नहीं कह रहे हैं। और जितनी भी ये हेप्टर्स उनके डाउन हुए हैं, अटैक हेप्टर्स डाउन हुए हैं, के एच फाइव टू, के फाइव टू, तो वो सभी के सभी जो है वो फोर्स लैंडिंग के साथ हुए हैं, क्योंकि उनके ऊपर लगातार फायरिंग की गई और फिर उसको बाद डाउन किया गया।
रूस के हमले का वीडियो कैमरे पर रिकॉर्ड हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर है, कार ड्राइवर के कैमरे में हमले का वीडियो, कार के ठीक सामने सड़क पर ब्लास्ट हुआ है। यह सबसे ताजा तस्वीर Ukraine रूस के विवाद की, जहां एक कार चालक ने इस वीडियो को रिकॉर्ड किया है और कार के ठीक सामने यह आकर बम गिरा और उसका धमाका आप इस स्क्रीन पर इस वक्त देख सकते हैं। तो ये बेहद डराने वाली तस्वीरें जब आप कार से जा रहे हैं और ठीक सामने आपके कैमरे में एक हवाई हमला कैद होता है और ये रूस और Ukraine के जंग की सबसे ताजा तस्वीर अमित।
बिल्कुल पवन, और उस हमले का इंपैक्ट, उसकी इंटेंसिटी इस बात से लगाई जा सकती है। जैसे ही वहां पर धमाका हुआ, एक्सप्लोजन हुआ, तो कार तक हिली, यानी कि जमीन की जो जमीन है, जो सरफेस है, वो पूरा हिला, इसीलिए कार हिली, कार के ड्राइवर का कैमरा हिला, हाथ हिला। तो इंपैक्ट और इंटेंसिटी को समझा जा सकता है। ये एक बड़ा हमला है। साथ ही कितना तनावपूर्ण माहौल वहां के लोगों के लिए, आम सिविलियन के लिए इस वक्त है, और कितना खौफ का मंजर इन तस्वीरों में कैद नजर आ रहा है।
और जब चलती गाड़ी से ये वीडियो लिया गया होगा उससे बहुत देर पहले हो सकता है उनको आभास हो गया होगा कि यहां पर जो फ्लाइंग हो रही है, यानी कि जो फाइटर्स हैं वो लगातार वहां पर सॉर्टीज कर रही होंगे।
और यही वजह है कि बहुत सारे नागरिक।
ये वजह है कि जो गाड़ी ये चला रहा है उसने अपना मोबाइल फोन ऑन करके वीडियो बनाना शुरू किया और ठीक उसके सामने आप देखिए कि जब वहां पर अटैक होता है उस फाइटर जेट से तो वहां पर ब्लास्ट होता हुआ नजर आ रहा है। और जो ये इलाका हमें नजर आ रहा है, हो सकता है कि ये ब्लैक सी या फिर समुद्र के आसपास का इलाका, इसी वजह से इस इलाके में जो यहाँ की जो टोपोग्राफी है उससे साफ समझ में आता है कि ये सदर्न इलाका है, सदर्न Ukraine का इलाका जहां पर यह ब्लास्ट की तस्वीर इस वक्त आ रही है।
बिल्कुल पवन, इसी बीच एक और बड़ी खबर आ रही है।
और एक और बड़ी खबर बता देते हैं।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।